हेलो स्टूडेंट, बहुत बहुत स्वागत है आपका कक्षा छठवीं गणित के इस वीडियो लेक्चर में। आज हम अध्याय तेरह के अंतर्गत प्रश्नावली तेरह के प्रश्न क्रमांक ग्यारह से लेकर प्रश्न क्रमांक सोलह तक के प्रश्नों को इस वीडियो में देखेंगे। मेरा नाम है shadananddeshlahre। चलिए शुरू करते हैं। चलिए शुरुआत करते हैं प्रश्न क्रमांक ग्यारह से। प्रश्न क्रमांक ग्यारह क्या कहता है, किसी गांव की जनसंख्या तीन हजार है, पहले वर्ष दस प्रतिशत बढ़ती है, एक वर्ष बाद दस परसेंट की कमी आती है, जनसंख्या में होने वाली प्रतिशत बढ़ोतरी या कमी ज्ञात कीजिए। ठीक है, तो इसको किस प्रकार से हल करना है चलिए देखिए। देखो, एक ही प्रश्न को हल करने के बहुत सारे तरीके हो सकते हैं। ठीक है, इस चीज़ को पहले आप दिमाग में रखिएगा, तभी आप कभी यदि आप गाइड में पढ़े तो उसमें तरीका अलग हो सकता है, कोई और बंदा है जो कंपटीशन एग्जाम का तैयारी कर रहा है तो उसका तरीका अलग हो सकता है। ठीक है, और मैं यहाँ पर जो बता रहा हूँ वो तरीका भी अलग हो सकता है। तो इस चीज़ को आप समझिए और जो भी चीज़ मैं बता रहा हूँ उसे खुले मन से समझिए। ओके, तो देखो, हल दिया है, दिया है गांव की जनसंख्या, दिया है गांव की जनसंख्या बराबर तीन हजार। अब यहाँ पर रुपए मत लिख देना, ठीक है, तीन हजार क्या है, जनसंख्या है। अब ये बोलता है पहले वर्ष दस प्रतिशत बढ़ती है, पहले वर्ष दस प्रतिशत, इसको हम क्या बोलते हैं, बढ़ना को क्या बोलते हैं, वृद्धि बोलते हैं। ठीक है, या सिंपल से शब्दों में हम बढ़ती है, है ना, तब जनसंख्या, तब जनसंख्या क्या होगी। ठीक है, जब पहले वर्ष दस प्रतिशत की वृद्धि होगा तब वृद्धि होने के बाद जनसंख्या क्या होगा, इसको हम पहले ज्ञात करेंगे। ठीक है, तो देखो तीन हजार तो पहले से है, तीन हजार क्या है, पहले से है, और इसमें तीन हजार का दस प्रतिशत, तीन हजार का दस प्रतिशत जनसंख्या और आ जाएगा। ठीक है, तीन हज़ार धन, अब इसको हम सॉल्व करेंगे भाई। तीन हज़ार का का मतलब होता है गुना और दस प्रतिशत का मतलब होता है दस बटे सौ, ठीक है। दस प्रतिशत का मतलब क्या होता है? दस बटे सौ। इसको अब हल करेंगे। तीन हज़ार को कुछ मत करो, इसको हल करना है भाई। ज़ीरो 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 ज़ीरो, ये आपका जो ये तीन सौ है, है ना, इसमें जुड़ेगा और हमारा जो जनसंख्या है एक वर्ष के बाद वो कितनी हो जाएगी? ये हो जाएगी, ठीक है। इसके बाद क्या होता है, दस प्रतिशत की कमी, जनसंख्या में क्या होता है भाई, दस प्रतिशत की कमी होती है, तब जनसंख्या, अब देखो ध्यान दीजिए कि शुरुआत में जनसंख्या कितना था, शुरुआत में जनसंख्या तीन हज़ार था, तो जो ये दस प्रतिशत वृद्धि हुआ, जो दस परसेंट बढ़ा, वो तीन हज़ार के हिसाब से बढ़ा, ठीक है। लेकिन अब जनसंख्या तीन हज़ार तीन सौ हो गया है, तो जो ये कमी बोल रहा है, दस परसेंट की जो कमी बोल रहा है, वो ये तीन हज़ार तीन सौ के आधार पर होगा, ठीक है। तो देखो कैसे होगा, तीन हज़ार तीन सौ अभी जनसंख्या है और इसमें अपन को क्या करना है, कमी करना है। कमी को करना है मतलब माइनस करोगे, और जब आप वृद्धि बोल रहे हो तो क्या किए हो यहाँ पर, प्लस किए हो, ठीक है। तो अभी हम क्या कर रहे हैं, कमी कर रहे हैं। कितना है हमारा जनसंख्या, तीन हज़ार तीन सौ है और इसका दस परसेंट, ठीक है, का दस प्रतिशत। ओके, समझ आ रहा है? फिर से बताता हूँ, ध्यान से समझिए, ठीक है। शुरुआत में जनसंख्या तीन हज़ार था, तो जो दस परसेंट की बढ़त जो बोल रहा है, दस परसेंट जो बढ़ेगा बोल रहा है, है ना, पहले वर्ष दस परसेंट जो बढ़ेगा वो किस पर दस परसेंट बढ़ेगा, ये जो तीन हज़ार है ना, इस पर दस परसेंट बढ़ेगा। तो देखो शुरू में तीन हज़ार जनसंख्या है और इसमें हम जो वृद्धि की जो जनसंख्या है उसको जोड़ेंगे, तो वृद्धि कैसे ज्ञात करोगे, ये जो शुरुआत में जनसंख्या है उसका दस परसेंट, ठीक है। तो ये अपन को ये प्राप्त हो गया। अब ये बोलता है कि जो दूसरा वर्ष है, जो दूसरा वर्ष है उसमें दस परसेंट की कमी होता है। अब ये जो दस परसेंट की कमी है वो किस पर होता है, जो दूसरे वर्ष के शुरुआत में जो जनसंख्या है उसके ऊपर होता है, ठीक है। तो ये आएगा तीन हज़ार तीन सौ दूसरे वर्ष का शुरुआत में है, इसमें क्या हो रहा है, तीन हज़ार तीन सौ का दस परसेंट कम हो रहा है, ओके। तो भाई ये है आपका तीन हज़ार तीन सौ ऋण, इसका दस परसेंट निकालना है। कैसे निकलता है, का का मतलब क्या होता है गुना, और दस परसेंट का मतलब क्या होता है दस बटे सौ। तो यहाँ पर आ जाएगा ऋण काट दो भाई, थ्री थ्री ज़ीरो। तो शून्य में से शून्य गया शून्य, शून्य में से तीन, ठीक है, शून्य में से तीन जाएगा नहीं, इससे हासिल मांगेगा तो ये दस हो जाएगा, दस में से तीन को घटाएंगे तो आ जाएगा सात। अब ये खुद कितना बच गया, ये खुद दो बच गया, दो में तीन घटेगा नहीं तो इससे हासिल मांगेगा, हासिल मांगेगा तो बारह हो जाएगा, बारह में से तीन घटाओगे तो कितना आएगा, बारह में से तीन घटाओगे तो नौ आएगा। ओके, अब ये स्वयं कितना रह गया है, दो रह गया है। तो अब जो जनसंख्या है वो कितनी है, दो हज़ार नौ सौ सत्तर। ठीक है, अब हमारा जो प्रश्न है वो क्या पूछता है उसको समझिएगा। ये पूछता है जनसंख्या में होने वाली प्रतिशत बढ़ोतरी या कमी। तो ये जो बोल रहा है ना, ये पूरे ड्यूरेशन का बोल रहा है। ठीक है, यहाँ पर कितना ड्यूरेशन है, पहले तो एक वर्ष बढ़ा, फिर दूसरे वर्ष में क्या हुआ, कमी हो रहा है। तो यहाँ पर दो वर्ष की बात करें कि दो वर्ष में प्रतिशत रूप में जनसंख्या बढ़ा है कि कम हुआ है, ऐसा अपन को पूछ रहा है। यदि हम दो वर्ष का एक साथ बताना चाहते हैं तो स्टार्टिंग जनसंख्या क्या हो जाएगा, तीन हज़ार हो जाएगा। स्टार्टिंग जनसंख्या क्या हो जाएगा, तीन हज़ार। यदि हम दो ह-, यदि हम दो साल का एक साथ बताना चाह रहे हैं तो शुरुआत का जो जनसंख्या है वो क्या हो जाएगा, तीन हज़ार हो जाएगा, और अ-, और अंतिम जनसंख्या क्या हो जाएगा, दो हज़ार नौ सौ सत्तर। समझ आया? अब अपन क्या करेंगे, जो लास्ट में है ना, ये दो साल के ड्यूरेशन में जो चेंजेस आया है उसको देखेंगे। ठीक है, तो देखो लास्ट में जो जनसंख्या वो क्या है, कम है, और शुरुआत में जनसंख्या क्या है, ज़्यादा है। इसका मतलब यहाँ पर जनसंख्या में कमी आया है। ठीक है, चूंकि, चूंकि शुरुआत में, शुरुआत में जनसंख्या तीन हजार तथा अंत में दो हजार नौ सौ सत्तर है, अतः जनसंख्या में कमी, जनसंख्या में कमी बराबर शुरुआत में जो जनसंख्या वो ज़्यादा है और बाद में जो जनसंख्या वो क्या है, कम है। तो हम क्या कहेंगे, यहाँ पर जनसंख्या में कमी हो रहा है। तो भाई यहाँ पर कमी कितना आ रहा है, तीन हज़ार में इसको घटाओगे तो आपको तीस मिलेगा। ओके, तो ये तो मिल गया आपको कमी, इसको आपको प्रतिशत में बताना है, ठीक है। तो कैसे लिखेंगे? अतः जनसंख्या में, अतः जनसंख्या में कमी का प्रतिशत, कमी का प्रतिशत बराबर, देखो भाई जनसंख्या में कमी कितना हुआ है? तीस, और शुरुआत में जनसंख्या कितना था? तीन हजार, ठीक है। ये है भाई तीन हजार में से, तीन हजार में से तीस की कमी, समझ आ रहा है? तीन हजार में से तीस की कमी, इसको ऐसा लिखा जाता है, ओके। अब इसको आपको प्रतिशत में बताना है तो यहाँ पर सौ का गुना करना पड़ेगा, ठीक है, और एक बटा सौ का भाग देना पड़ेगा, ठीक है ना। Zero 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 zero, तीन को तीन से भाग दोगे तो क्या आ जाएगा? एक। एक बटा सौ को हम क्या लिखते हैं? प्रतिशत के रूप में लिखते हैं। तो यहाँ पर जनसंख्या में जो कमी हुआ है वो क्या हुआ है? एक प्रतिशत की कमी हुआ है, ठीक है। ये आपका आंसर हो गया। देखो इसी प्रश्न को हल करने के और भी तरीके हैं, ठीक है। देखो एक चीज़ याद रखो, यदि किसी प्रश्न में एक ड्यूरेशन, जैसे यहाँ पर पहले वर्ष में दस प्रतिशत की वृद्धि हो रहा है और उसके बाद बोलता है कमी, पहले बोलता है वृद्धि फिर उसके बाद क्या बोलता है? कमी, ठीक है। या पहले बोल देगा कमी फिर उसके बाद बोलेगा वृद्धि, ऐसा टाइप से दे दिया है। और दोनों समय में प्रतिशत क्या है? बराबर है। दोनों समय क्या है? प्रतिशत आपका बराबर है। ऐसे स्थिति में कमी ही होता है। क्या होता है? कमी ही होता है। यदि किसी प्रश्न में आपको वृद्धि बता रहा है और कमी भी बता रहा है और दोनों का प्रतिशत सेम है, तो ऐसे स्थिति में क्या होता है भाई? कमी ही होता है, याद रहेगा, ठीक है। और इस प्रतिशत को आप डायरेक्ट ज्ञात कर सकते हो। कैसे ज्ञात कर सकते हो इसको समझिए। यहाँ पर जो ये अंक दिया है उनको गुना कर दो, जैसे दस और दस दिया है तो दस गुनी दस कर दिए, ठीक है। अब यहाँ पर प्रतिशत कितने बार है? दो बार है, है ना। तो यहाँ पर नीचे में दो बार सौ का गुना कर दो, काटोगे भाई ऐसे एक बटे सौ, मतलब कि एक प्रतिशत। तो कंपटीशन एग्जाम में यदि सॉल्व करना है तो इस तरीके से आ जाता है, ठीक है। और यदि आप इसको दूसरे तरीके से और सॉल्व करना चाहते हो तो ये है, माना शुरुआत में जो जनसंख्या वो कितना है? सौ प्रतिशत है।
ओके, अब इसमें क्या हो रहा है, दस प्रतिशत की वृद्धि हो रहा है। क्या हो रहा है भाई, सौ परसेंट में दस परसेंट का वृद्धि कर रहे हैं तो कितना हो गया, एक सौ दस परसेंट हो गया। ओके ना। अब एक सौ दस परसेंट में दस परसेंट का कमी करेंगे, है ना। सौ का दस परसेंट होता है दस, सौ का दस परसेंट क्या होता है दस, और एक सौ दस का दस परसेंट क्या होगा, ग्यारह। तो लास्ट में क्या आ जाएगा भाई, नाइन्टी नाइन परसेंट। शुरुआत में है हंड्रेड परसेंट, लास्ट में नाइन्टी नाइन परसेंट, दोनों में डिफरेंस करेंगे बराबर एक परसेंट। शुरुआत वाला ज़्यादा है, लास्ट वाला क्या है, कम है, मतलब कि क्या हुआ, कमी हुआ, है ना। तो कमी बराबर एक परसेंट। तो इस तरीके से भी इसको रिप्रेजेंट करके हल किया जा सकता है। लेकिन जो शुरुआत में दिया हूँ वो कक्षा छठवीं के हिसाब से, ठीक है। कक्षा छठवीं का जो स्टूडेंट है उसको उसी तरीके से हल करना चाहिए जिससे उसका कॉन्सेप्ट ज़्यादा अच्छा बन पाएगा, ठीक है। चलिए अब हम हल करते हैं बारहवां नंबर के प्रश्न को। बारहवां नंबर का प्रश्न क्या कहता है, एक व्यक्ति छः सौ तीस रुपये का सामान खरीदता है, दुकानदार ने उसे केवल पाँच सौ सड़सठ रुपये लिए हो। ठीक है, क्या है, एक व्यक्ति छः सौ तीस रुपये का सामान खरीदता है, लेकिन दुकानदार क्या कहता है कि भाई आप सिर्फ पाँच सौ सड़सठ रुपये दो, है ना, मैं आपको छूट दे रहा हूँ। ठीक है, उस व्यक्ति को कितने प्रतिशत की छूट मिली। ओके, प्रश्न बहुत सिंपल है, कैसे हल करेंगे देखो, प्रश्न का क्रमांक डालो, हल लिखो, फिर उसके बाद डैश। ठीक है, देखो जो वस्तु का मूल्य होता है, जो उस वस्तु का, देखो किसी वस्तु का जो मूल्य होता है, है ना, जैसे कि आप कोई प्रोडक्ट खरीद रहे हो और उसमें क्या है, एमआरपी लिखाया रहता है, है ना, उसमें क्या है, जो रेट है वो लिखा हुआ होता है, या फिर आपको दुकानदार बोलता है कि इसका रेट इतना है, है ना, आपको बताता है कि इसका रेट इतना है, मैं आपको कम करके दे रहा हूँ। तो जो रेट बताया जा रहा है या जो रेट लिखा गया होता है उसको अंकित मूल्य बोलते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर अपन को अंकित मूल्य दिया है, अंकित मूल्य। फिर से बता रहा हूँ, देखो कोई भी आप सामान खरीदते हो तो उस पर मूल्य लिखाया रहता है, ठीक है, या फिर आपको दुकानदार बताता है कि इसका रेट इतना है, तो उसको हम क्या कहेंगे, अंकित मूल्य कहेंगे। क्या कहेंगे, अंकित मूल्य। ठीक है, तो यहाँ पर अंकित मूल्य अपन को दिया है छः सौ तीस रुपये।
ओके, अब ये जो रेट है इतने में दुकानदार क्या कर रहा है, बेच रहा है, ठीक है। इतने में क्या कर रहा है दुकानदार, बेच रहा है, ठीक है। तो इसको हम क्या कहेंगे, इसको हम विक्रय मूल्य कहेंगे। क्या कहेंगे, विक्रय मूल्य, विक्रय मूल्य, विक्रय मूल्य पाँच सौ सड़सठ। देखो दुकानदार जितने रुपए में बेचता है, ठीक है, उसको क्या कहते हैं, विक्रय मूल्य कहते हैं, ठीक है। और जो भी सामान के ऊपर लिखाया रहता है या उसका रेट दुकानदार बताता है कि इसका रेट इतना है, उसको हम क्या कहते हैं, अंकित मूल्य कहते हैं, ठीक। तो देखो यहाँ पर विक्रय मूल्य क्या है, कम है, और अंकित मूल्य क्या है, ज़्यादा है। जब अंकित मूल्य ज़्यादा हो, विक्रय मूल्य कम हो, तो वहाँ पर क्या मिल रहा है, छूट मिल रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर छूट की राशि पहले ज्ञात करेंगे, ठीक है। तो छूट की राशि कैसे ज्ञात करोगे, अंकित मूल्य में जो विक्रय मूल्य है उसको घटाकर। ओके, शून्य में सात नहीं घटेगा, हासिल मांगेगा इससे, ये दस हो जाएगा, दस में सात घटाओगे तो तीन आ जाएगा, ठीक है। अब ये खुद कितना रह गया, दो रह गया, दो में छः नहीं घटेगा, ठीक है। हासिल मांगेगा इससे तो ये बारह हो जाएगा, बारह में से छः घटाओगे तो छः आ जाएगा। फिर ये स्वयं कितना रह गया, पाँच, पाँच में पाँच घटाओगे तो जीरो। तो अपन को इतना प्राप्त हो रहा है तिरसठ। ओके, ये सब किसमें है भाई, ये सब रुपये में है, तो अपन रुपया लिख देते हैं। ओके, तो यहाँ पर अपन को छूट का राशि मिल गया है। अब हम इस छूट की राशि का प्रतिशत ज्ञात करेंगे, ठीक है। तो छूट की प्रतिशत, छूट की प्रतिशत या फिर छूट की राशि का प्रतिशत, ऐसा बोल सकते हो, है ना। तो ये कैसे ज्ञात होगा इसको समझिए। तो ये कैसे ज्ञात होगा उसको देखिए। देखो यार, 630 रुपया उसका मूल्य था, ठीक है। इसमें आपको तिरसठ रुपये क्या कर रहा है, छूट दे रहा है। 630 में से तिरसठ, 630 में से तिरसठ रुपये आपको क्या कर रहा है, छूट दे रहा है, समझ रहे हो। 630 में से तिरसठ, इसको कैसे पढ़ना है, 630 में से तिरसठ, ये आपको छूट दिया जा रहा है। अब इसको हमें प्रतिशत में बताना है, तो यहाँ पर 100 का गुना करना पड़ेगा, ठीक है, और एक बटा सौ भी गुना करना पड़ेगा, मतलब यहाँ पर 100 का गुना किए हो, यहाँ पर 100 का भाग कर रहे हो, ठीक है।
अब कैसे होगा बबुआ, ठीक है, ये जीरो ये जीरो, अब ये तिरसठ ये तिरसठ, तिरसठ और तिरसठ एक आएगा, ठीक है, तिरसठ एकम तिरसठ, तिरसठ एकम तिरसठ, तो एक आएगा, एक का गुना दस के साथ करेंगे तो दस आ गया। ओके, ये कट गया। फिर उसके बाद तिरसठ एकम तिरसठ, तिरसठ एकम तिरसठ कट जाएगा, बचेगा क्या दस। और इधर जो एक बटा सौ है उसको हमको लिखना है प्रतिशत के रूप में, इस तरीके से। तो छूट का प्रतिशत अपन को यहाँ पर मिल रहा है दस प्रतिशत, ठीक है, और ये आपका क्या है, आंसर है। चलिए देखते हैं हम अब तेरहवां नंबर के प्रश्न को। तेरहवां नंबर का प्रश्न क्या कहता है, किसी संख्या का पचहत्तर प्रतिशत छः सौ रुपया है। किसी संख्या का पचहत्तर प्रतिशत छः सौ रुपया है तो वह संख्या ज्ञात कीजिए। तेरहवा हल दिया है, संख्या का पचहत्तर प्रतिशत बराबर छः सौ रुपये। संख्या का पचहत्तर प्रतिशत छः सौ रुपये, यही तो दिया है, है ना। अपन इसको लिख लेते हैं, संख्या का का मतलब गुना पचहत्तर प्रतिशत मतलब पचहत्तर बट्टे सौ बराबर छः सौ, ठीक है। तो संख्या बराबर क्या होगा भाई, संख्या बराबर होगा, ये वाला जो पोर्शन है इसको दूसरे साइड में तिर्यक गुना कर देंगे। दूसरे साइड में 600 पहले से है, ये जो 100 है वो क्या है, बटे के नीचे में है, दूसरे साइड में जाएगा तो वो बटे के ऊपर चले जाएगा, और ये 75 जो बटे के ऊपर में है दूसरे साइड में जाएगा तो बटे के नीचे आ जाएगा। ऐसा क्यों हो पाया, क्योंकि ये जो पचहत्तर बटे सौ है यहाँ पर गुना हो रहा है, और गुना वाले को दूसरे साइड में भेजते हैं तो क्या होता है, भाग होता है, और भाग करने के लिए हम क्या करते हैं, जो संख्या रहता है उसको पलट देते हैं। इसको हम क्या कहते हैं भाई, इसको हम बोलते हैं तिर्यक गुना करना। क्या करना बोलते हैं, तिर्यक गुना करना, ठीक है। तो तिर्यक गुना करने पर ऐसा लिख देते हैं अपन, ये हो गया। अब यहाँ पर हम सॉल्व करते हैं भाई, कैसे होगा देखिए, पच्चीस तिया पचहत्तर, पच्चीस चौक सौ, ओके, तीन एकम तीन, तीन दूनी छः, तीन शून्य शून्य, तीन दो शून्य शून्य, ओके, चार और दो सौ का गुना करेंगे तो अपन को मिलेगा आठ सौ।
तो इस तरीके से, ओके। यहाँ पर रुपए दिया है छः सौ रुपये, इसलिए अपन यहाँ पर सभी जगह में रुपए लिखते हैं। तो वह संख्या क्या है भैया? वह संख्या है आठ सौ रुपये। अब इसको थोड़ा सा अच्छे से लिखना चाहो तो ऐसा लिख सकते हो, अतः अभीष्ट संख्या, अभीष्ट संख्या बराबर आठ सौ रुपये। ये अब हम हल करते हैं चौदह नंबर का प्रश्न को। चौदह नंबर का प्रश्न क्या कहता है, बैंक में एक व्यक्ति ने पाँच हज़ार रुपये जमा कराए, कुछ वर्षों के बाद उसे छः हज़ार रुपये मिले तो उसके धन में कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई। यहाँ पर साफ-साफ अपन को बता रहा है कि वृद्धि हुआ है, ठीक है। हल करेंगे, कैसे करेंगे देखिए, चौदह नंबर डाल देते हैं, फिर उसके बाद हल लिखेंगे, फिर उसके बाद डैश, ठीक है। फिर उसके बाद दिया है लिख लेते हैं, दिया है जमा राशि, जमा राशि है पाँच हज़ार रुपये, ठीक है। और प्राप्त राशि, जो राशि उसको मिला है वो है अपना छः हज़ार रुपये, ठीक है। इसलिए वृद्धि राशि, वृद्धि की राशि, देखो भाई अपना जो प्राप्त राशि वो ज़्यादा है और जमा राशि वो कम है, तो जो ज़्यादा है उसमें से कम को घटाओगे, ठीक है, सिंपल है ना। जो आपको प्राप्त राशि है उसमें से आप जमा राशि को घटा दोगे तो आपको जो वृद्धि राशि वो प्राप्त हो जाएगा। ये अपन को प्राप्त हो गया एक हज़ार रुपया, ठीक है। अब ये जो एक हज़ार रुपये प्राप्त हुआ है इसको अपन को प्रतिशत में बताना है, ठीक है। इसलिए वृद्धि का प्रतिशत, ये जो एक हज़ार रुपये जो अपन को मिल रहा है वो किस राशि के हिसाब से मिल रहा है? वो अपन को मिल रहा है पाँच हज़ार के हिसाब से। मतलब कि पाँच हज़ार रुपये हम जमा किए तो अपन को एक हज़ार रुपया मिला। पाँच हज़ार में से एक हज़ार, है ना, पाँच हज़ार अपन जमा किए तब अपन को एक हज़ार मिला, ठीक है, समझ आ रहा है। ये जो वृद्धि हुआ है वो कौन से राशि के ऊपर वृद्धि हुआ है? वो हुआ है आपके पाँच हज़ार रुपये के ऊपर, ठीक है। छः हज़ार तो लास्ट में मिला है ना, शुरुआत में कितना था? शुरुआत में पाँच हज़ार था। तो नीचे में अपन किसको रखते हैं? जो शुरुआत में है, जो शुरुआत में है, ठीक है। और ऊपर में वृद्धि को, पाँच हज़ार में एक हज़ार वृद्धि हुआ, ओके क्लियर। अब इसको आपको प्रतिशत में बताना है तो इसमें सौ का गुना करो और सौ का भाग देना है। सौ का गुना करोगे तो सौ का भाग दोगे, ठीक है। प्रतिशत में बदलने के लिए सौ का गुना करना पड़ता है और सौ का भाग देना पड़ता है। फिर उसके बाद यहाँ पर इसको हम इस तरीके से काट देते हैं भाई। सौ को पाँच से भाग दोगे तो कितना आएगा? बीस आएगा। एक बटा सौ को हम लिखते हैं प्रतिशत के रूप में, ठीक है। तो यहाँ पर कितना प्रतिशत का वृद्धि हो रहा है? बीस प्रतिशत का वृद्धि हो रहा है। ओके, अब हम देखते हैं पंद्रह नंबर के प्रश्न को। पंद्रह नंबर का प्रश्न क्या कहता है, किसी कक्षा की दर्ज संख्या चालीस है, इनमें छत्तीस लड़के उत्तीर्ण हो गए हो तो उत्तीर्ण एवं अनुत्तीर्ण का प्रतिशत ज्ञात कीजिए। ठीक है, चलो हल करते हैं भाई। पंद्रह नंबर का प्रश्न है, हल डेस दर्ज संख्या। देखो अपन लोग ये सोचने लग जाते हैं कि यहाँ पर दिया है लिखना दम कंपलसरी, कोई कंपलसरी नहीं है, ठीक है, समझ आ रहा है। दर्ज संख्या जो जानकारी दी है लिख दो भाई, कितना है? चालीस है, है ना। फिर उसके बाद बोलता है उत्तीर्ण, कितना है उत्तीर्ण। यहाँ पर लड़के लड़कियाँ नहीं बोला है तो अपन सिर्फ उत्तीर्ण लिखेंगे तो भी काम चलेगा, नहीं तो आप लिखना चाहो तो उत्तीर्ण लड़के ऐसा लिख सकते हो, ठीक है। तो ये छत्तीस। देखो अपन को जो ये प्रतिशत याद करने बोल रहे हैं, यहाँ पर अनुत्तीर्ण लड़कों का प्रतिशत भी पूछ रहा है, ठीक है, तो उसको भी यहाँ पर अपन ज्ञात कर लेते हैं। अनुत्तीर्ण लिख देते हैं भाई लड़के, है ना, यहाँ पर भी लिख देते हैं लड़के ऐसा, ठीक। दर्ज संख्या है चालीस, छत्तीस लोग इसमें पास हो गए हैं, छत्तीस लोग क्या हो गए हैं? पास हो गए हैं। चालीस से छत्तीस घटाओगे तो क्या बचेगा? चार। ये चार लोग क्या हैं? अनुत्तीर्ण हैं। चार लोग क्या हैं? अनुत्तीर्ण हैं। अब ये जो अपन को ज्ञात हो गया है, ठीक है, क्या क्या ज्ञात हो गया भाई? उत्तीर्ण लड़के तो बताया था, अनुत्तीर्ण लड़के अपन लोग पता कर लिए। अब यहाँ पर अपन को उत्तीर्ण और अनुत्तीर्ण लड़कों का प्रतिशत बताना है, ठीक है। तो यहाँ पर लिखो, इसलिए उत्तीर्ण लड़कों का प्रतिशत बराबर चालीस में छत्तीस लोग क्या हैं? उत्तीर्ण हैं। चालीस में छत्तीस उत्तीर्ण, ओके, चालीस में छत्तीस, चालीस में छत्तीस, ये हो गया, लिख दिए। फिर उसके बाद इसको प्रतिशत में बदलना है तो यहाँ पर सौ का गुना कर दो, और जो बटे में हम सौ का गुना करते हैं, ठीक है, उसको प्रतिशत के रूप में लिख दो, ओके।
काटते हैं भाई इसको, चार एकम चार, चार निया छत्तीस, नौ और दस का गुना करेंगे तो आ जाएगा नब्बे। ओके, वैसे ऐसे कटर पटर नहीं करना चाहिए, ठीक है, लेकिन जनरली हम लोग ऐसा ही तो करते हैं। ये हो गया भाई। तथा अनुत्तीर्ण लड़कों का प्रतिशत बराबर चालीस में चार लोग क्या हैं, अनुत्तीर्ण हैं, है ना। इसमें अपन सौ का गुना कर देते हैं और जो सौ का भाग देते हैं उसको हम प्रतिशत के रूप में लिख देते हैं, ठीक है। अब देखो ये कटा ये कटा, चार को चार से भाग दोगे एक आएगा, एक का गुना दस के साथ करेंगे तो क्या आएगा, दस ही आएगा, तो यहाँ पर आ गया दस परसेंट, ठीक। अतः उत्तीर्ण बराबर नब्बे परसेंट, अनुत्तीर्ण बराबर दस परसेंट। ओके, और ये आपका आंसर हो जाएगा। अब देखो इसी प्रश्न को और दूसरे तरीके से हल किया जा सकता है, ठीक है। कैसे हल कर सकते हैं, देखो भाई, स्टार्टिंग हल डैश दर्ज संख्या बराबर चालीस, उत्तीर्ण बराबर छत्तीस, उत्तीर्ण का प्रतिशत चालीस में से छत्तीस लोग पास, चालीस में से छत्तीस। ओके, उत्तीर्ण का प्रतिशत जब ज्ञात करते हैं ना, तो जो जानकारी दिया रहता है उसको पहले भिन्न में बदलना रहता है, ठीक है। देखो कभी भी जब आप कोई जानकारी को प्रतिशत में बदलना चाह रहे हो तो आपको जानकारी को पहले भिन्न में बदलना रहता है। तो यहाँ पर छत्तीस लोग पास है, लेकिन किन में से, चालीस में से, ठीक है। तो चालीस में से छत्तीस पास है ऐसा। फिर उसके बाद जब आपको प्रतिशत बदलना रहता है तो उसमें सौ का गुना कर दो और सौ का भाग करो, ठीक है। लेकिन जो सौ का भाग करते हैं उसको हम प्रतिशत के रूप में लिखते हैं बाद में, तो उसको आप चाहो तो पहले ही प्रतिशत के रूप में लिख सकते हो, और इसको ज़्यादा हो रहा है तो कोष्टक में रख दो, ठीक है। फिर उसके बाद इसको हम सॉल्व करेंगे, है ना। आप चाहो तो यहीं पर कटर फटर कर सकते हो, नहीं तो फिर कोई अलग से जगह में आप इसको काट फिट करो और यहाँ पर डायरेक्ट आंसर को लिख दो, ठीक है। जैसे अपन अभी इसको सॉल्व कर चुके हैं तो कितना आया था, नब्बे परसेंट आया था, ठीक है। तो अलग से जगह में सॉल्व करके जो आंसर इसको डायरेक्ट लिखो और यहाँ पर कट फिट करने की ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पर अपन को उत्तीर्ण जो बच्चे हैं उसका प्रतिशत मिल गया, ये आपका एक आंसर हो गया। अब आपको अनुत्तीर्ण का प्रतिशत बताना है, ठीक है। अनुत्तीर्ण का प्रतिशत, आपको प्रतिशत पूछा है, संख्या नहीं पूछा है, ठीक है। तो यदि सिर्फ प्रतिशत बताना है, यदि हम कुल दर्ज संख्या को प्रतिशत बताना चाहें तो कितना होगा? कुल दर्ज संख्या को यदि प्रतिशत बताना चाहते हो तो वो होता है सौ परसेंट। कुल दर्ज को यदि आप प्रतिशत बताना चाहो तो वो क्या होता है, आपका सौ परसेंट होता है। सौ परसेंट में नब्बे परसेंट पास हो गए हैं तो बचा कितना जी, दस प्रतिशत, ठीक है। तो इस तरीके से भी हम इस प्रश्न को हल कर सकते हैं और ज़्यादा बेहतर ही लगता है ये वाला तरीका, ठीक है। आपका मर्जी, जो भी तरीका आपको समझ है उस तरीके से आप सॉल्व कीजिए। ये अब हम देखते हैं सोलह नंबर के प्रश्न को। सोलह नंबर का प्रश्न क्या कहता है, किसी गांव में नब्बे प्रतिशत व्यक्ति साक्षर हैं। यदि उस गांव की जनसंख्या सोलह सौ है तो साक्षर एवं निरक्षर की संख्या ज्ञात कीजिए, ठीक है। चलो हल करते हैं। सोलह लिख लो, हल लिखो, डैश करो, और बेहतर होगा कि आप दिया है ऐसा लिखो। मैंने पिछले प्रश्न में दिया है नहीं लिखवाया था, ठीक है, लेकिन ज़्यादा अच्छा लगता है जब हम लोग दिया है शब्द का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। तो भाई यहाँ पर क्या-क्या जानकारी दिया है, गांव का नब्बे प्रतिशत व्यक्ति साक्षर है, ठीक है, ये अपन को जानकारी दिया हुआ है, है ना। और जो कुल जनसंख्या है, है ना, गांव की जनसंख्या, गांव की जनसंख्या कितना है भाई, सोलह सौ है, ये अपन को जानकारी दिया हुआ है, ठीक है। है शब्द लिखना है तो लिख लो, नहीं लिखना है तो मत लिखो, है ना। गांव का नब्बे प्रतिशत व्यक्ति साक्षर है, ये जानकारी अपन को दिया है। गांव की जनसंख्या सोलह सौ है, ये अपन ने यहाँ से देखकर लिख लिया, ओके। अब यहाँ पर प्रश्न को ध्यान से पढ़ो, साक्षर एवं निरक्षर की संख्या, अपन को संख्या बताना है, ठीक है। तो चलो संख्या बताते हैं, कैसे बताओगे भाई? साक्षरों की संख्या, साक्षरों की संख्या, यहाँ पर कुल जनसंख्या है सोलह सौ, सोलह सौ का नब्बे प्रतिशत, क्या है भाई? साक्षर हैं। तो ये हो गया। यहाँ पर हम 1600 लिखेंगे, का का मतलब गुना और 90 प्रतिशत का मतलब होता है नब्बे बटे सौ। ओके, इसको सॉल्व करेंगे, अपन को आंसर मिलेगा, ठीक है। ये कट गया, ये भी कट गया, ऐसे। अब इसको और इसको गुना करेंगे, सोलह निया, सोलह निया कितना होता है? एक सौ चवालीस, और ये जीरो भी है, ठीक है। ये आ गया। ये है आपका साक्षरों की संख्या। ये क्या है आपका? साक्षरों की संख्या। देखो यार, यहाँ पर आपको साक्षरों का पता चल गया है, कुल जनसंख्या पता है, है ना। कुल जनसंख्या में से साक्षरों की जनसंख्या को घटा देंगे तो निरक्षरों का संख्या आपको मिल जाएगा, ठीक है। या उसको क्या बोलते हैं हम, अनपढ़ बोलते हैं। अनपढ़ मत लिख देना, ओके। प्रश्न में जो शब्द इस्तेमाल किया है उसी को करना। तो निरक्षरों की संख्या, तो यहाँ पर बराबर हो गया, ओके। निरक्षरों की संख्या ज्ञात करना है तो क्या करेंगे, टोटल जो जनसंख्या है उसमें से साक्षरों का जो जनसंख्या है उसको हम क्या करेंगे, घटा देंगे, है ना। तो अपन को निरक्षरों का संख्या मिल जाएगा। तो देखो भाई, जीरो में से जीरो घटाओगे जीरो आएगा, जीरो में से चार घटेगा नहीं, इसे हासिल मांगेगा तो ये दस हो जाएगा, दस में से चार घटाओगे तो छः आ जाएगा। यहाँ पर ये अब खुद कितना बच गया, पाँच बच गया, क्योंकि एक अपना इसको दे दिया था। पाँच में से चार घटाओगे तो एक, और एक में से एक घटेगा तो जीरो, है ना। तो निरक्षरों की संख्या अपन को मिल रहा है एक सौ साठ, ओके। तो इस तरीके से अपन को साक्षरों का संख्या और निरक्षरों का संख्या प्राप्त हो रहा है। और इस तरीके से ये वाला वीडियो यहीं पर कंप्लीट होता है और ये वाला प्रश्नावली भी, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक चैनल के साथ बने रहिए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं की हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। Okay, best of luck, thank you.